नमस्कार मैं हूँ संजीव स्रीवास्तो आप देख रहे हैं 4PM News Network मोहे कहां विश्राब राहूल गांधी कुछ इसी मुद्रा में हैं वे लोकसभा में नीता प्रतिपक शोचुके हैं और अठारवी लोकसभा का पहला सत्र समाप थो चुका है छोटा सत्र था संचिप सत्र था लेकिन कहा जाता है छोटे तीर घाव करें गंभीर कुछ वैसा ही अंदाज राहूल गांधी का इस सत्र में रहा और ना केवल राहूल गांधी बलकि उनका जो पूरे का पूरा एलाइंस है पार्टनर्स हैं उसके जो लीडरान हैं सभी ने सदन में कमाल किया और सत्र के समा अप्त होते ही अपने अपने शेत्रों में नेतागंड पहुँच चुके हैं जो इंडिया एलाइंस के हैं और जो जो लक्ष उनके हैं उन्हें साधने में वे तो जुटी गए हैं और इधर राहूल गांधी जैसे मैंने कहा कि मोहें कहां विश्राम वे कल दिल्ली में मजद हो और चाहे शत्ताधीश हो उनकी तरफ से जैसा जो होना चाहिए एक्षन वो नजर नहीं आया लेकि जब राहूल गांधी आज पहुंचे हात्रस तो जो उनकी परिपक्वता दिन बादिन बढ़ रही है वो साफ दिखता चला जा रहा है और वो चाहे वो दो यात्राएं ह जिसको करने के बाद राहूल गांधी ने अपने आपको देश में एक अलग स्थान पाया या एक जगह बनाई लोगों का जो उनके प्रति प्यार इसने रहा वो अब दीरे-दीरे कैसे उसको और वो बड़ा पाए उस काम में लगे और जो उनके समक्ष अभी लक्ष इंडि के तोर पर मानेता मिली है वे नेता प्तिपक्ष है संसद में लोकसभा में और लोकसभा में उनका अपना परफॉर्मेंस तो था ही था रासभा में मलिक आजुन खडगे जी ने भी कोई कोर और कसर सत्ता को घेरने में नहीं छोड़ी मूदी शाह और पूरी की पूरी टीम बेचेन हैं हैं परिशान हैं हलाकान हैं डिख रहा था साफ साफ चाहे वो सदन हो अब सदन के बाद ये पूरे का पूरह जो दरश्य मंजर है अब सडक पर उतरा है सडक पर आ चुका है तो जो ये सबकुछ चलरा है क्या कुछ नए आगोल खिलाएगा और जो मैंने कहा की राहुल गांधी का जो अंदाज है, महबत की जो दुकान उन्होंने खोली हुई थी, महबत की दुकान में और क्या कुछ नए नए अड होगा, वो हम देखते चले जाएंगे और अब तो अलग-अलग राज्यों से अलग-अलग आवाद में, अब तो आज लालू यादो जी ने कहा है कि बहुत इंतिजार नहीं करना है, अगस्त नजदीक है, अगस्त क्रांती बड़ी ख्यात हैं अंदुस्तान की जो क्रांती हमारी आजादी की लड़ाई थी, और इसके सासद अब तो ये भी हो गया है, कि राहुल गांधी, जिस तरीके से अड़ानी और अमवानी की भी करीब 20 बरस बात 10 जनपत पहुँचे थे और वो उसकी भी चर्चा है, अलाकि वो अलग मसला था, वो कार्ड देने गए थे लेकिन पहुचना अनलमानी का, मुकेशमानी का माफ कीजेगा, आपने आप में खबर तो थी थी और खबर बनी और उसमें भी ये निकल कर आ लक्ष है, पूरे चुनाओ के दौरान जो वो बात करते रहे कि उनका निशाना क्या है, किसे वो चाहते हैं, क्या देश में समानता की बात वो कर रहे थे, कैसे ये हो सकती है, उन सब की और कल्भी वो दिखा, और ओवराल जो नजा रहा है, द्रश है, अभी जो ताजा हाला है, देश की राजनीती के, जिस तरीके की संभावना नजर आ रहे हैं, दिखनी है, और राहुल गांधी का अंदाज, उनकी जो टीम इंडिया, उसका अपना शैली और साथ-साथ, विपक्ष के जो तीर है, या विपक्ष के जो चाले है, उससे सत्ता पक्ष में खलवली, इ साथ हमारे राकिश अचल जी है, रबेन सिंग शौरांड साब है, सुशील दुबे जी है, और राजनीतिक विशलेशक दिल्ली विश्वित दैले के प्रोफिसर डॉक्टर सुदाशु कुमार जी है, हम आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करेंगे सब, ये पैनल जो है, ह खुली-खुली बात होती है, कोई लाग-लपेट नहीं होती है, और तीखा बोलते हैं, और शांदार बोलते हैं, शुरुआत सुनी से राफ से करना चाहूंगा, राहुल गांधी, जैसे मैंने का मोहे का विश्राम वाला जो शैली है, थोड़ी कसर जूटी थी वो लोकसभा चुनाओं में, जो लक्ष था, उसे कुछ पीछे रहे, लेकिन वो जो लक्ष है, या जो आगे उनको राइनीती अपनी करनी है, और जो उन्हें जिम्मेदारी मिली है, उसका निर्वहन जिस तरीके से करना है, जो गंभीरता उन्होंने पोड़ी है, और जो दिखा रहे हैं अपने भारत जोड़ो यात्रा के माथम से, पर हावी तरीके से, अला कि मैं निजीद रुपे या मानता हूँ कि 2014 में इस सरकार के बनने के बाद से ही उनका जो इस सरकार के खिलाप अवियान था, वो शुरू हो गया था, लेकिन जो एक उनको विस्वसरी बनाने की कोश्य थी, जो उनको अगंभीर नेता एक रूप में प्रचारित करने का प्रयास था, बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उन लेकिन भाराज जोड़ यात्रा के बाद उनके पूरे मुहीम में, पूरे राजिते के भियान में एक जबर्चास तरीकी की गरी में आ गई, और लोगों ने उनको गंभीरता स्रेरा शुरू किया, न क्यों उनको बलकि पूरे विपक्ष को, राहूल गांधी के ये उकलती ह है कि उन्होंने पूरे विपक्ष को विश्वशन नेता दिलाई, और जो ये बात प्रिशारित की जा रही थी, कि पूरा का पूरा विपक्ष, पूरे देश भर, भारती जनता पार्टी के मुकाबला करने की सिति में नहीं है, राहूल गांधीन ने प्राजिती का भियानों से जो सबसे बड़े तिलस्म को तोड़ा यह था कि भारती जनता पार्टी अपराजी है, यह महल खतम हुआ, और जो मोदी मैजिक की बात कही जाती थी, कि यह मैजिक खतम नहीं होने वाला है, और जो भारती जनता पार्टी के लोग कहा करते थे, आउग्गस्तमर्थक प्राइबने रहेंगे यह भ्रह्म भी तूट गया केवल उसका तरीका जो राहुल गंधी ने अपनाया वह था लोगों से सीधे सीधे जुरने उनके साथ संभाद कायम करने और अपने राजनेतिक भियानों में उसको शामिल करने हिमाचल प्रदेश में उसका पाजा पाजा करनाटक में उसका लाब मिला ते लंगाना में उसका लाब मिला और दो हजार चोबिस के लोग सबाद चुनाव के आते या थे एक पूरे देश में भारजन्दा पार्टी के खिलाब स्थिति बन गए आज इस्तिति यह है कि लोग राहुल गांधी को सुनना चाहते हैं और इसके लिए हम और आप कोई कलपना करके नहीं बात कर सकते यह जानने के लिए तमाम संसाधन है कि किसको सुना जा रहा है और को जनता के बीच में लोग कप्री है और किसको असुक्रित कर दिया जा रहा है इसके लिए आप दावे कुछ भी करते रहे कुछ तथ हैसे हैं जो सिधे सिधे बता देते हैं कि अगर लोगसभाब में राहूल गांधी का भाषण हुआ और संसत के यूट्यूब चैनला पॉल्स को अप्रोड किया गया सरकार के दौर लोगसभा के दौर रहा संसत को उसको कितने लोगों ने सुना नहारमंत्री जी के भाषण को भी को सुन रहे हैं या फिजिकली भी विविन आयोजनों में इस नेता को सुनने कि लिए लोग प्रयास करके जा रहा है तो नहों की को नहीं के समाने की समस्या नहीं के मुद्देंपर आगे बढ़ने की कोशिश प्रोजगार का सवाल हो. चाह केसामनों का सवाल हो, चाह महिलाओ का विषे हो, अगको हुआज तरस्त है और समाज की बीच से उठाहोवा मामला है. आप תती कि आधुआ ने वियारस सरकार के खिलाब तिलंगारह में ध्रश Doch कर लिया संश। नहीं पूर्छ टाकत नहीं थी जिस लाभारति पर करते थे वह T प्रसेंट की सरकारा के नाम से बड़े-बड़े पोश्टर लगे और उसी मुद्यक को लेकर के राहुल गादी ने पूरी अपने भियान को शुरू किया और अपने भारे जुलों यात्रा के दौरान भी इस विशे को गंविर्था से उठाया लोग उनके साथ खड़े हो गए अगर आप जनता के सवालों के साथ जनता से जुड़ करके अपने राजी तक वियान को चलाते हैं तो उसका प्रणाम वही आता है जो इस प्रणाम को हम और आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश की सितिय ए थी मैं तो बहुत्तरों से मानता हूं कि अखिले स्यादों ने उत होती होती जो विधान सभा में जितनी वर्णते हैं तो साथ आज शिति और अलग विकट होती जो तैति सीटे जीत पाई बीजेपी वही नहीं मितती लेकिन जो विजिबिल्टी जो लोगों के बीच में उपस्षिति जो पब्लिक कनेक्ट राहुल गांधी ने अपनाया उस जहां लोगों के साथ भेद्भाव करने का रूप लग रहे थी अगर वही तरीका जो रहुल गांधी ने अपनाया होता तो साथ और इश्य प्रणाब लागि बावजूद इसके यह मैं कहता हूं कि इस सरकार के खिलाब विधान समाव में जिस आक्रामक्ता के साथ अखले स करने की कोशिश करेंगे तो लोग आपके साथ नहीं खड़े हो आज वही सवाल हो गया कि लोग सभाव में विपख्ष के नेता के रूप में राहूल गांधी के भाशन के दोरा मुझे याद नहीं है मैं मतलब पिछले कई सालों में मैं राश्पती के भाशन के चर्चा सुनी हो प्रणाव मंत्री का उसका जबाव सुना है विपख्ष के नेता के भाशन पर कभी प्रधान मंत्री वहस्तक्षिप करते ही मैं नहीं दियेगा मैं मुझे याद नहीं है अच्छा जी हमसे वरिष्ट हो सकता कि उनको यादू लेकिन मुझे नहीं याद है और मैंने कही पढ़ा भी नह आप जबाब दे सकते थे हस्तक्षेप का कारण के वाल ही था कि राहूल गांदी के भाशन से जो एक पॉलेटकल नरेटिव डेवलप नहीं था उसको कमजोर करने की कोशिस थी लेकिन वह हुआ नहीं आज मुझे लगता है कि राहूल गांदी ने जो विपक्षिन जो विश स्वास में लेने और उनके घाव पर मरहम लगाने की जो कोशिश जो प्रयास सतर और दल के द्वारा या सरकार के द्वारा लोगों को दिखाई पढ़ना चाहिए था वो नहीं दिख रहा है जी बिलकुल बिलकुल ठीक है रहा है कि जो अंदाज भी था और जवाब तो कहीं देने की स्थिती में है ही नहीं नहीं आपा रहा है रवी जी आपके पास आता हूँ जो बात हम कर रहे हैं अभी सदन की बात हुई और अब सड़क की बात है सड़क पर और सुशील सर ने काफी चीजें इस पस्ट की लेकिन सड़क पर जिस अब अवशकता है कुछ उसी को करते हैं नजर आते हैं राहूल गांधी उन्होंने बैठे नहीं चैन से नहीं कल भी सड़क पर ते और आज भी सड़क पर दिखे तो यह जो अंदाज है मुझे लगता है कि जो पूरे का पूरा इंडिया का ब्लॉक है जो जो उसके लीडरान है और उसमें बाकी भी दिख हैं तो इसको ओवराल में कैसे आप देखिएगा जो अंदाज रहा और जो अभी कहा हम तो सड़क पर भी देख रहा है कि उन्हें वह रक्षा मंत्री के जो था कि हम एक करोड़ों पर दिने उसका भी वह जवाब खोच कर लाए और उस पर भैस अभी चली चल रही है ओवरा अबतार तब से कर रहे हैं जब वो पहली दफा लोग सवा के सदसे जुन कर आए तब से लेकर हम लोग अगर आज बात करें कि कम दस साल तक जब मनमोहन सिंग्ग की सरकार थी तो कितनी बार ऐसा हुआ जब मनमोहन सिंग की सरकार के खिलाफ भी उन्होंने जिन इलाकों में बीजेपी के कॉंग्रेस की सरकार थी जिन प्रदेशों में वहाँ पर भी अगर किसी के साथ एक्रोसिटीज होती थी तो राहूल गांदी जाते थे उसके दो एक एक्जामपल आपको देता हूँ उसके बाद जब यूपी टू की सरकार थी ठीक उसी वक्त पे भूमी अधिग्रण कानून को लेकर वहाँ पर भटा परसोल की घटना गटी थी तब भटा परसोल यूपी में है वहाँ पर राहूल गांदी गए तब से लेकर राहूल गांदी लगातार सड़क की राजनिती कर संजीव जी मडी पुरी घटा तो तातकालिक है रविंदर नहीं सरकार के आने के बाद से उनकी सक्रेता रही है और इसके साथ इसर एक और एहम बात जिसको की बहुत नेगिटिव तरीके से प्रचारित किया गया था वो जो उन्होंने अध्यादेश की कॉपी हम लोग उस प्रेस कॉंफरंस से मौजूद थे जब अब देखी अध्यादेश की कॉपी अब राहुल गांधी उस वक्त कैबि सजा मिल गई दो साल की उस व्यक्ति को सदन में नहीं आना चाहिए तो मुझे लगता अधिकांस हिंदुस्तान के लोग यही तो चाहते थे वो उस वक्त पे सरकार के खिलाफ आम जन्मानस की राय थी और उन्होंने उसी राय का प्रकटि करन किया था लेकिन ठीक है उसको ब प्रेस कांफरेंस करते हैं तो पहली भारत जोडो यात्रा और दूसरी के बीच में जो गैप रहा तो हमपत्रकार लगातार उनसे पूछते थे कि क्या इस्ट से वेस्ट भी राहूल गांधी यात्रा करेंगे तो उनका यही कहना था कि राहूल गांधी आज भी भारत जोड यात्रा का हिस्सा है और जहां पर और जरूरत पड़ती है जहां जिस इलाके में वो जाते हैं वो भारत जोडो यात्रा का हिस्सा है तो वो जनता के साथ जो उनका कनेक्ट था चाहे वो आप देखिए जब हरियाना के किसी गाउं में सवेरे सवेरे धान की रूपाई होती ह तब वो खेत में महिलाओं के साथ जाके बैठ जाते हैं, उनके साथ खाना खाते हैं, और खास बात ये देखिए, लोकल लीडर्शिप जो हर्याना की कॉंग्रेस पार्टिक है, उसको कानो कान ख़बर नहीं होती, उनकी टीम ये प्लैन करती है और वहां पहुंच जाते हैं, इस से ये, और कभी ट्रक में बैठ जाते हैं, वहां के मसलों को जानने के लिए, तो मुझे लगता है, यही कॉंग्रेस पार्टिक की एक काफी कमी रही है, और इस कमी को उन्होंने दूर करने की कोशिश की, एक बात, दूसरा, उनके उपर जो एलिगेशन हमेशा लगते र गया, उन्होंने हमेशा इलजाम लगाया कि कॉंग्रेस के राहूल गांदी के आजपास की जो कोटरी है, जो उनके साथ के लोग हैं, वो बड़े नेताओं को उनसे दूर रखने की कोशिश करते हैं, तो मुझे लगता है, जो कोटरी की बात करते थे, वही कोटरी शायद आ आज जब उनके सारे पत्ते सीधे पढ़ने लग गए, तो आज उसके बारे में कोई उनके क्रिटिसिजम नहीं कर दा, तो राहूल गांदी ने उसके बाद सदन के भीतर हमने देखा, जो परिपकवता उन्होंने एक सांसद और नेता प्रतिपक्ष के तोर पर दिखाई, औ उन्होंने अपने भाषन के दोरन तमाम एलिकेशन कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से या विपक्ष की तरफ से सत्ता पक्ष पर जरूर लगाए, लेकिन साथी साथ उन्होंने एक बड़ी बात जो कही कि आज मैं नेता प्रतिपक्ष के तोर पर उनका भी संद्रक्षक हूँ जो आज जेल में बंद हैं, चाहे वो हेमन सोरेन हैं और चाहे वो अरविंद केजरीवाल हैं, अगर उनकी पार्टी भी हमारे साथ है तो उनके साथ होने वाली हर समस्या की भी जिम्मेदारी मेरी है, और सब लोगों को बराबर का वक्त बोलने का मिले, और एक और बात, किस तरीके से समन में उन्होंने स्थापित किया है, तमाम जो विपक्षी पार्टीज हैं, अब देखिए, हम लोगों को देखने को मिला कि जिस दिन स्पीकर का चुनाव हुआ, उस बर ध्वनिमत से वो चुनाव हो गया, तो बाहर आने के बाद अभिशेक बेनर जी और कल्यान तरीके से उन्होंने इस बार सदन के अंदर रणनीती तयार की है, वो बीजेपी के लिए या सत्तापक्ष के लिए वाकई चिंता की बात है, और सुनील सर ने जो बात कहीं, मैं इस बात को दुबारा जरूर कहना चाहता हूं, कि सुनील सर मुझे भी सौमना चैडर जी संसद के भीतर से संसद कवर करते हुए, और जब उसके पहले संसद की करवाई को देखते हुए, मैंने आज तक कभी नहीं देखा, कितना भी तीखे से तीखा प्रहार नेता प्रतिपक्ष की तरफ से किया गया हो, लेकिन चाहे मनमोहन सिंग उस वक्त सत्ता में हो, चाहे इ अपना वक्त अवे जारी वहां पर नहीं किया, यह पहली दफा हुआ है, और उसके बाद छे बार, साथ बार, आठ बार, आठ बार, नो बार, जो उनका अलग-अलग मंत्रियों ने उनके भाशन को रोपने की कोशिश की, यह भी वाक़ी दिखाता है कि कितने बेचैन जो सत पक्ष्था उस वक्ता और ठीक वही स्थिती आपने अगर आप राज्ये सभा की कारवाई को क्योंकि हम लोग थोड़ा सा लोक सभा को ज्यादा देखते हैं उसको इग्नोर कर देते हैं, राज्ये सभा की कारवाई आप संजी उसर देखेंगे, तो आप देखेंगे कि यह लेता प्रतिवक्ष की बात नहीं है, खाली मलिकार जुन खड़गे की बात नहीं, वहाँ पर जब मनो ज्या भाशन देते हैं, जब वहाँ पर संजे सिंग भाशन देते हैं, तो उनके भाशन में चेयर से कम से कम 10-10, 15-15 बार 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 उनको टोका जाता है, ऐसी रोक टोक ऐसी रोक्टो कभी नहीं होती है और वो भी तब जब सभापते खुद वहां पर चेर पर बैठें तो इसे साफ जाहिर होता है कि कहीं न कहीं एक चिंता की लकीरें जो सरकार के माथे पर हैं वो साफ दिखाई दे रही है और सदन के भीतर जो नंबर के बदला है उस नंबर से बीजेपी कहीं न कहीं बैक फुट पर जरूर है और इतनी जो प्रधानमंत्री नरेन मोदी उनको एक मजबूत नेता के तौर पर सबने देखा है जब वो सदन के भीतर आते हैं तो सब लोग उनके मोदे जिंदाबाद मोदे जिंदाबाद के नारे लगाते लेकिन वो आव कि बीजेपी को सहन करने में या इसको डाइजेस्ट करने में समय लग रहा है और रहुल गांधी जिस तरह से लगा था, लेकिन हम और आप आज भी वही डिवेट कर रहे हैं पत्रकारों का काम कभी खत्म नहीं होता, थीक उसी तरह के से लगए रहा है कि रहुल गांधी का क काम भी खत्म नहीं हुआ वो चुनाव में भी उसी तरी केसे धुरंदर प्रचार कर रहे थे जैसा कि आज हाथरस हो चाहे हाथरस के बाहर निकलने के बाद रेलवे के लोको पाइलेट से वह मिले हो चाहे मजदूरों से उनकी मुलाकात हो वो लगातार लोगों के साथ अपना जुड़ाव जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं और देखिए कल जो हमने देखा अगनीवीर जो अजे सिंग है पंजाब के शहीद अगनीवीर हैं उनके पेरेंट्स ने इस तरह से कहा कि हम लोग राहुल गांदी के साथ खड़े हैं उन्होंने अमारे आवाज को बुलंद क देखिए राहुल गांदी के सरकार पंजाब में नहीं है वहाँ पर केंदर में राहुल गांदी की सरकार नहीं है लेकिन क्योंकि उन्होंने सही मुद्दे का उठाया और उसी मुद्दे का उठाने के वजह से उस परिवार ने राहुल गांदी के पीछे अपना पूरा वे मेज़ोरिटी थी इतने बड़ी मेज़ोरिटी उनके पास थी और कल और कितनी हरानी की बात है जेखिये जो राकेश सिंग भधोरिया जो एर वाय एर चीफ मार्शल इटार हुए उनको बीजेपी की सपोर्ट में आना पड़ा और उनकी वाइट को बीजेपी ने अपने ओफि किसी जाती से मतलब ने किसी धर्म से संप्रदाय से मतलब नहीं है और वो जब भारत को पड़ी तो उन्होंने आगे बढ़कर भारत की मदद की भारत की हमेशां तयार रहे वो अपनी सीने पर गोली खाने के लिए उनको पहली बार पॉलिटिकल मोटिव के लिए यूज किय यह भी एक चिन्ता के बात है जो लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही जी संजीर जी बिल्कुल बेल्कुल ठीक करें आप देखिए वह बहुत मुद्दे आधारी बात करें तिलमेलार्ट यहीं कि सरकार के पास जवाब किसी भी बात का नहीं है वो गोलमोल जो शैली रही है बीते दस सालों में OC को कोशिश जारी रखना चाहती है लेकिन अब वो इस्तिती नहीं है नंबर गेंग बदल चुका और अग्रिसिव नेस्टों में लोकसभा में ही देखी ना बहुत महुआ मोहितरा जब बोली तो कैसी तिलमेलाड ट्रेजरी बेंच पे दिखरी थी राकेशर जो दो चीज़े एक तो टाइमिंग अब राहुल गांदी की टाइमिंग बड़ी देखिए बहुत नस्दीक है बहुत दूर नहीं है हात रस जाया जा सकता था केंदर से अभी मुझे ध्या हा रहे हैं बारबाद जो नया स्वरूप है इस सब पर आपकी अफ्रेटेश रही है राकेशर धन्यवाद संजीजी देखिए बदले बदले मेरे सरकार में जर आते हैं और घर की बरवादी के आसार में जर आते हैं यह यह जो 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 शेर है यह इस समय भारत की हम लगातार 70-70 साल से लोकत्त की और बढ़ रहे थे लेकिन पहला मुखा आया कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार दक्षिन से एक राजदंड ला करके दोगसमा में स्थाथिक कर दिया अब जब कि भारती जन्ता पार्टी राजदंड के बारे में भी कुछ नहीं जानती और पर्धिन जानती थी जब वो गुझरात में मुख्रमंट्री थे और अभी नहीं जानती एक देश के तीसरी बारतामनुद्दी की रूप में सपधले चुके है तो जो आजमी राजद्रम नहीं जानता जो राजदंड का मतलब नहीं जानता वह जनता के दुख दर्द को कैस वे सेथी सब्सक्राइब आए वह सिंग साथ मैं एक लिकुल भाद करता हूं कि हमारे माईमनी जो प्रधानम्ती है वो संग के प्रचारक रहे हैं और वो तीसरी बार वह प्रधानम्ती बन गये लेकिन अभी तक आदिकारी गूरूप से उन्हों प्रचारक पथे अपनी वुक तो वो आज भी प्रचारक हैं और प्रचारक के तौर पर काम करते हैं तो इन सब को चुके वो भूल चुके हैं और उन्होंने हमेशा अब पक्ष की राज्मिति की भार्ती जन्ता पार्टी के जन्म से लेकर के अभी तक इस वीट मैटल जी आ गए थे और अब यह दस साल पे हैं तो अभी तक इतको यह आदत ही नहीं पड़ी के राजधन होता क्या सब्ता में बैठी पार्टी की भूमिका क्या होती है तो आज भी यह विपक्ष की भूमिका में है और जब आपने सदन में देखा रास्तभी के अरवाशन के समय तो मानने यह प् अब बात है राहुल गादी की तो राहुल गादी का जैसा कि सुलू में समील जी ने कहा कि वो आज से गंबीर नहीं है आज से जंता से कनेक्ट की है वो 2004 में पहले बार पंसंद में आये थे सबसे उन्होंने इस भूमिका को चुन दिया था और इसके पीछे देखिए देखिए के लिए और विपक्ष में भी रही आपातकाल का एक बहुत गंबीर आरोप उस पर लगा सब्ता से दूर भगाई गई वापस सब्ता में आई बावजूद उसके उसने उसे जो भूमिका में अपने तई बहुत अच्छा काम करने कोशिस की जैसे इंद्र गादी क बेलशी से सुरू होके जो परंपरा सुरू होती है वो आज हाथरस पर आकर टेक जोई है ऐसी कोई परंपरा भारती जबता पार्दी के पास नहीं है अगर हाथरस में इतना बड़ा हाथता हुआ सो सवा सबों मर गए तो मुझे प्रसंदता तब होती ही कि 55,000 से ज्यादा स बारिते के देतरत में प्AS भारतरी के कारकरटा की देवतुर कारकरता होता ठादेव हाथते कहें रह गया है इसलिए आप देखेंगे के दीलगइ से हाथत्रस की दूरी कोई दूरी बहुत ज्यादा नहीं है। चाहे तो प्रधानमंत्री संसत से फारिग हो गए थे वो जा सकते हैं। बहुत ज्यादा नहीं है। लेकिन दुनिया ने देख लिया और देश ने देख लिया। बहुत ज्यादा नहीं है। हमारी पहले बात की पीड़ी के जो लोग हैं वो अब राजनिती में अपना घंडा फेरा रहे हैं। अखलेस हो, राहोर हो और बाकी के कई लोग है। तो यह सब लोग यहां तक की राजसभा में जहां के बीजी जनता दल विचारी अकेदी खड़ी थी। उसको भी नो ने अपने साथ खड़ा करने में कामिया भी हासिल की है। इससे भारती जनता पार्डी की घवराहट और बढ़ गई है। इदर लोग सभा में संख्या बलकम ही। यहां राहू के तु इनके आगे पीछे लगे हुए हैं। इसके पास कोई कोवन मिनिममम प्रोग्राम नहीं है देशकी की जनता के कल्यान के लिए। कि भई हमने अपना आगे जनता तो एक परफ रख दिया। जनता के लिए जेडियू और टीडीप और बीजेपी और चिराग पासवान और माधी का यह कौम अंदे जनता है। वह ही नहीं। तो ऐसे में घवराहन बहुत बढ़ गई है। वह आने वाले जुम में आप देखेंगे कि चार-पास राज्यों के विधान सबहों की चुनाव होगे। या उप चुनाव होगे। अभी लोगों की नजर्वाइनार्ट पहेंगे। प्रियंका गादी चुनाव लड़के कैसे इसान के साथ आती है या नहीं आती है। कि अलग बात है। लेकिन लोग अब द्रहों के बूर्ट में हैं। लोग भारती जन्तापार्टी को या तो राजधर्न सिखा के मानेंगे या उनका राजधर्न जो इस्थातिक हुआ है उसको खाड़ के मानेंगे। ये इंदम तेह हो गया है राहुल गादी की भूमिका से। अब चुंकि वो लोग चभा में बिपक्ष के देता है तो उन्हें के अबल देश नहीं देखता है। देश की राजधर्नीती के लिए प्रासंगिक नहीं है। अब वो दुनिया की राजधर्नीती के लिए प्रासंगिक है। हर देश की नजर उनकी एक एक गतीजी पर है और आप देखेंगे कि जब भी अगला चुनाव हो चाहे वो छे मुने बाद हो चाहे पांस साल बाद हो राहुल गांधी ही अब इस देश की राजमीटी का प्रमुख खेरा होंगे तब तक हो सकता है मैंने मोदी जी ठंग जाए तद्यास ले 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 या दुबारा से पिचारक की भूविकान है अब वापस लोगे जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक है रहे हैं मैं सुची तरह आपके सबसे अंत में आता हूँ पहले का सुदाइशू सर के बास से ले जाता हूँ छमा कीजिए का मुझे आज आज आप सुद लिया भर की निगहा नजर अब राहुल गांदी पर राहुल गांदी जो कार्ट्स खेल रहे हैं वह एक्दम उनके सही अभी जो कहा था कि शैद रवीजी ने का कि हर पत्ता उनका सही चल पा रहा है लग रहा है ठीक जगह पर पहुँच रहा है और इन सब के बीच जो एक खास बात ये भी रही है कि जो रोकसभा का जो दौर हो लोकसभा के भीतर और सड़क संसद सड़क दोनों पर और जो बाकी बातें हो रही ठीकी सब पीछे चोड़ते चले जा रहे है तो आपकी क्या टिपणी होगी इस पर सुनाशु सब्सक्राइब इस बार की जो संसद है वो बदली हुए संसद और मैं क्यों कह रहा हूं यह वो पार्टी जो अभी याद होगा हम लोग कई बार डिसकस करते थे कि विजेपी अपने परतिपक्स को विपक्स को हिकारत की नजर से दे उनके नेताओं को मितलब यह मान कर चलती है कि इनकी क्य का हैसियत है हमारे साथ और मुझे आश्यर लगा उस दिन पार्लेमेंट के अंदर जो हुआ उसको देख कि कितनी घवराई हुई है यह पार्टी इस रिजल्ट को देख अगर सत्ता बदल गई होती तब पताने क्या होता जब अभी यह हालात है कि उनके पास ही सत्ता है उसक साथ कुछ और चीज़ चर्चा होती ठीक है राउल जी ने बहुत बढ़िया भासवन दिया वह सारी चर्चाएं होती लेकिन अपनी घवराहत में जो किया ही लोगों जो अभी हमारे सीनियर्स ने सारे ने कहा कि मैं पहली दफाह काफी दिनों के बाद को दिख दिख रहा थ मिनिस्टर जो किसी को कुछ नहीं समझते उनको लगता था कि पूरी दुनिया भारत छोड़िया पूरी दुनिया मैं चलाता हूं यूद रोग देता हूं बाकी सारी चीज़ें उनको इतनी घवराट हो रही थी कि दो बार इंटर्वीन करना पर रहा है नेता प्रतिक्रक्स कर सकते हैं लेकिन उनको घवराट थी और पूरी पार्टी घवराई थी उसका आप देखे क्योंकि वैसे नहीं शुरू हुआ प्राइम मिनिस्टर शुरू करते हैं नेता प्रतिक्रक्स के बोलने के बीच में उसके बाद अमित साह यह कहते हैं नजर आते हैं कि स्पीकर साह हमें संदक्षन दीजिए गिरिव मंत्री इस देश का स्पीकर से संदक्षन मांग रहा है और एक एक जगा पर रोक कर यह मतलब आप यह समझ रहे हैं इतनी आसानी से इस चीज़ को नहीं लेना चाहिए उनको इस बात की समझ है कि आज अगर नेता प्रतिक्रक्स के रोप मे तो पूरा देश उनको बहुत तनमयता से सुन रहा होगा इसलिए इनको यहां पर इंटर्वीन करना है यह उनके मन में है और वो चीजे उन्होंने करके और इसको मजबूत किया रावल जी को और मजबूत किया एक चीज इसलिए मैं कह रहा हूं को बदली यह है कि दूसरा पिछले दस सालों में सब पार्लियामेंट के अंदर कोई बहस हो और विपक्स का कोई नेता कोई भी एक चीज बात करने के उठा या कोई भी ऐसी घटना हो तो दो चीजे होती मोधी मोधी और नहीं तो जैस्री राम हम लोग हम सारे जितने मुझे लगता है जितने पैनल मे ग्रूप में लोगों ने बदल रखा और ऐसा लगता तक वह अच्छी उनका समान नहीं कर रहे होते हैं जो भी उनका विरोध है परतिरोध है उनको चिड़ाने के लिए नारे लगाए जाते थे अब आज के वहां पर एक नारा लग रहा है जिनके खिलाब बोलने के उनके ह तो वह चीजें वहां बदली हैं सब्सक्राइब बदला हो तीसरी महत्कुन्ची जो रविंदर जी भी कह रहे थे कि जो कॉडिनेशन है विपक्स के बीच में जो कॉडिनेशन है वह बहुत अद्भूत है विपक्स हमने 2014 लेके 2019 भी देखा 2019 से लेके 2024 भी देखा अलग अलग अलग तरह कि उनकी प्रिष्ट भूमी है अलग अलग राजियों से आते हैं तो उनके बीच में कंफ्लिक्ट है कई जगा आपस में भी इनका जिसे माले पस्री मंगाल में कॉंग्रेस और सुदाशू जी सुदाशू जी राहूल गांदी के वाशन वाले दिन वह एक पहले कहा था कि राहूल गांदी की शिकार तो रबिंदर जी ने कहा कि भैए टीमसी में महवा महित्रा तो दिखी सब ने लोगों ने कोट भी किया महवा महित्रा उनके साथ बैठ कर कुछ चर्चा कर रही है बैठ कर चर्चा करी और वह जो एक तरह से कई बार दिखता था कि नहीं ममता बनर जी अलग स्टैंस ले रही ह के अंदर मुद चीजे नहीं दिखने सब लोग यह मान रहा है कि हमारा जो नेटा पर्तिपक्स है को का इंड़ीया ब्लॉख है उसका नेता पर्तिपक्स नहीं है और इस चीज को राहुल जी निभाते मवें नजर आ रहा है वह जब अब आयउध्या की चर्चा करते तो यह जो सवाल खरा किया जाता था मोधी नहीं तो कौन अब आपको वहां पर दिख रहा है कि मोधी नहीं तो राहूल गांदी है देश के सामने एक लीडर्शिप है और एक अच्छी चीज क्या होगी और जो मुझे लगता है कि बीजेपी ने क्या मंतन किया था नहीं किया था लेक से पूरे देश को गया और वह साथ बीजेपी अपनी स्टैट्जी द्वारा से रिविजीट करेगी क्या करेगी क्या अभी एक सुचना आ रही है कि वह कंप्लेंट वगरा सुच दिया गया है कि नोंने कापे चीज़ेट पांडिंग और सारी चीज़े चल रही है वह क्या ह कांग्रेस ने भी किया है और दोनों तरफ से हुए लेकिंगे शुरात बीजेपी ने करी है कि और क्या हो रहा है जो पॉइंट क्या क्या उठाएगे एक महत्पुन जो अभी बीजेपी का आज भी सेलेक्शन के रिजल्ट में भी जो महत्पुन पक्स है वह हिंदूत की रा लाना डिकाना वो कह रहे लेकिन आप यह देखिए कि वह भी एक प्लान था जो राहुल जी ने कहा एक कॉंटर नेरेटिव है उस हिंदूत राजनीती की जो वहां करना चाहते हैं कि अगर वाकई में आपको हिंदूत की समझे तो हिंदूत का सबसे महत्पुन चीज है कि न सब्सक्राइब करना जाता है तो हिंदू धर्म में तो नियम यह जो सबसे पुराने जो माना जाता है सीव की और बहुत मुझे लगता है कि सीव की जो लेकर आए हम उसमें ना जाए हम यह चीजे तो पूरा देश देख चुका है हम तो भी ताज़ा परीपेक्षे जो आप इसको कि मैं आगली टिपणी सुषी जीजे भी लेना चाहूंगा आप समप करिएगा जी वो जो कह रहे थे मैं उसको उसी को बताने करें जी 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 और बरे पैमाने पर यह मैसेज देश के अस्तर पर गया है गया है आज के डीप में एक कंप्लीट नेता है और अगर कल जरुरत परी और देश ने जनता ने उनको मौका दिया तो बहुत अच्छे से और सवहार्थ पूर्ण भाईचारे वाले देश जो भारत की आइडिया उपनेशन की बात महां पर ओने थी तो जो 1947 के बात का जो भारत था जिसके सपने गांधी ने ने नेरू ने पटेल ने स भारत को लीट करने की समता राहूल गांधी जी में है यह वो परमानित किया है उन्होंने पिछले अपने बगता है बिल्कुल आप ठीक क्या रहे हैं मैं हाँगा सर सुशील सर के बादा सुशील सर हम जो देखा आप तो लगातार अब्जर्व करते हैं मैं आज यूपी की बात करता हूँ जब आज वो हात्रस पहुंचे वह हम वो उसको भी कनेक्ट करेंगे कि जब वो रहे बरेली में चुनाओ लड़ने जा रहे थे तो जो सुनिय गादी जी रहे वहाँ जो एक मार्मिक तरीके से प्रस्तुत किया था कि बेटा आपको सौंप रही है और जीत ज बोल के माउजा दीजी अब शक्ता है हमाँ पर उनको न्यायद लाई यह तरीकी की उनकी अपील थी तो आप क्या कहेंगे और वो पूरे इस तरीकी देश में ही पूरा और दूसरा यूके में हो गया है बंद्लाओ तेरा साड़े तेरा चुदर साल माद है जिक्रम साफ हो पर्टी थी हो दिखा ओगा आपने सुनक साब की दल जो हो गया है क्या कहेंगे राजी वाई की जयजयकार करने से पहले यहाँ पर हमारे जो हमको छोड़की जो हमारे सारे साथूतंद बावा वैठे हैं कर लंकी बावा तो समास देते हैं समास लेते नहीं मैं इनको पढ़ पहुंचा राहुल जी तो मुझे लगता है कि राहुल गांधी से पहले आना चाहिए था इस देश के प्रधानमस्की को लेकिन मुझे लग रहा है कि उन्होंने उसको मनीपुर मान लिया है अगर हम मनीपुर नहीं गए है तो मैं हाथ रस भी नहीं जाएंगे हमें वह स्वागत करना है कि वह जैशा था तो मुझे स्वागत करना इस टैस से जो भी उनकी अपनों हो उसी वाद राहुल जी से में कि शिकायट थे और पोर पीम के नाते हैं और इतने जुहरंदर हमारे बाबाबा वैठे हैं कि माध्यम पहुंचना भी चाहिए था और सही सब्सक्राइब पर भी पहुंचे लेकिन आपको जाते वाद पहली मांगी करनी चाहिए थी जो फर्दी बाबा बैठा जो उचाप मुझा पहन के वहां पर वह भगवान बना बैठा था जिसकी चलंड धूल से लोग चले गए बेबस लो निकला की सब्सक्राइब करता हूं और देश के भधानमंती से और परतेशुच के नेता राहुल गाली इस वोर चाहें बाबा खटीये वाला और फाई नोंगो मैं अगयें तोडा पंड़क्ट जो होता है वह इनके उपर आप लागू होना चाहिए एक इनकी नियाव बनी चाहिए कि ये कैसे जाएगे क्या करेंगे कट्यां बैठ जाएगे पल्ली पिचल जाएंगे बल्ली पर लटक जाएंगे या जिन के नीचे जूल से लोग मर जाएंगे या जो पीस करोर की गाड़ी से कम निकलेंगे ही नहीं स्टाफ से कई बावा है यह मैं मांग करता हूं संजी भाई अब मैं आ जाता हूं लोटके राहूल जी को पास राहूल जी जब चाहते तब रावी देवी बन जाते राहूल गांदी जब चाहते तब संपॉन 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 बन जाते राहूल जाते हमने कितनी डिवेट में कहा होगा कितना हमने चाहती पीटी होगी कास राहूल गांदी को इडी ले गई सवाल जबाब किया अगर बन गया होते बजाए अध्यादेश फालने की जगए पर यह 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 पास करने के बाद इंटर नहीं करना चाह रहे थे एंटार पॉलिटिक्स में इनको दिगरी नहीं चाहिए थी इनको सीधे बाकएदा केजी करते हुए उनियर हैस्पूल होते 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 अब इनको प्यासदी मास्टर डिवी होनी थी अब इनको डिगरी मिल गई है विपर्ष के प्रतिपष के नेता के नाते और प्रति कर देखा कि प्रतिपक्ष के नेता के भास्ट धनवाद भास्ट में तो बित्त मंत्री सल्ला वो वो हो बित्त मंत्री जी वुपैंद्र चोधरी वपैंद्र आदो जी केंद्री मंत्री राजनाद जी केंद्री मंत्री होम मेंस्टर केंद्री मंत्री वह कर रहे हैं तो बहुत बहुत बढ़ा कद्र बढ़ा गया और अभी जो रहुल को आज़ू सोना वाला जो ट्रोल किया गया था जो सबसे बला उनके साथ जो हारे थे में लगता है कि उसके बाद बहुत बड़ी बात होती है अपनी जगह सुबर्णा और और जो मारमिक अपीस होनिया गांदी ने की थी तंजी भाई तो रहुल गांदी के दो पूरी जिदगी मारमिक निकल गई जब आदी मरे तो भी व्लकुब मसूं छिथे जब वो में अगडी रहे और एदैस ने देखा उसके बाद भी इस तरीके से इलोक जोMP जो तहनाशाँ तरह भाग गए सारे जितने वह मागवी वाला टीम वह सब भाग गई कभी दिख जाए तो दिख जाए नहीं तो पता नहीं कैसे किस तरीके से परसों भात्रा भी कुछ दिन पहले गाए जो भासर मुझे अद्वत लगा मैंने माल लिया कि आने वाला भाविश और और पॉर इसके लिए उनिज्व बीस इक्षी वाइस चौबिस के बाद बुरिकरना पड़ेगा चौबिस से पाच का इसी च्छै महिने के बाद यह भाव हो जाएंगे संग ही हिंदू नहीं है भी CBD तो मोधि नहीं ऐखाटी नहीं दिवीटी वे तो वो तो वो तो वो तो सुशील जी वहां फावल कर गया है क्प्रदान वंथे कर वहां नहीं बोलते तो वह क्लियर भी नहीं कर पाते वो तोड़ासा जो वह बताना या दरशाना चाहा रहे थे वहने चूक करी तो उन्होंने बहुत वोटी और मोदी अने हिंदु को स्थियों से था यह हों थे एक न कि मुसलमान की टीम आई थी और यह मुसल्मान को टोपी मना कर भी अरे मुसल्मान को टोपी मना उसके बाद जब हाउस में गाए और लंबे-लंबे लेटे हैं दोड़ी पर चिंचरा रॉन रखने लगे तो अक्षर को करते हैं तो उसमें यह हुगा कि अरे बाप इसके वड़ा लोगतंतर का पुर्यारी क कोई नहीं होगा इससे वड़ा हिंदू का देपता ही कोई नहीं हो जो मुसल्मान को टोपी अटा दे उसके तो वही वही वाला जो केस हुआ उसी सब्सक्राइब का है साथ एम इनका है जो संसदी टीवी है उसमें साथ एम रहुल गांदी का और सत्तर के मोदी का है अब आप बताईए कितना बड़ा अंतर है टी आरपी में वीवर आये हैं उसके तुरंस बाद तो तुरंस आते हैं तो अब यह हिस्टी आप जान दीजे और फिर दूसरी बात जो वह करता है बहुत अच्छा हुआ जो अधीर रंजन हार गया मैं तो उसने तो मरा नास कर गया पुरी पार्टी को पूर्ना हार गया अब जो भी रही हो और इनका आना हो गया इनका हो गया तो मुझे लगता है कि यह दिखारी देज का देखे आप उनों ने जो भी हमारे ने कहा कि इनों ने 10,000-15,000 इतनी सब करते अपना समझ लिया है कि फाड़ा कैसे चलता है धान कैसे बोचे हैं टमाटर के बंडी में कारेट होते हैं काले हाथ वाले मिस्की से हाथ मिला के क्या मैसूस होता है गले मिल्स के क्या मैसूस होता है मुझे लगता है कि यह परफेक्ट हो गए हैं आने वाड़े बक्त में देश की बड़ी गर्दी के लिए लगता है समय को इन्तिजार है और वो अपने आपको परिपक पते और परिपक पता बढ़ती चरिया रही है सबी से टिपनी अलागे डिप्टी स्पीकर का जो केंडियेट है उनने वो जो क्लियर किया है उस अर्टिकल में मैंने कहीं पढ़ा है कि वो अयोध्या के जो सांसाथ है उनका नाम उनने कहीं आगे बढ़ा है कि उस पे सहमत ही हो गई है और दूसरा चुनाओ जो है अभी रज्यों में उन के चुनाओं में कैसे क्या आप लगता है कि सारी की सारी आस और उमीद रहुल गांदीजी होने वाले हैं डल कोई भी हो जो उनके इंडिया ब्लॉक के लूग है उस संदर में कितनी महत्पुड भूमी का उनकी सुलील सराफ से लेकर और सभी से में बहुत छोड़ी डिपनी हर चुनाव जीदने के लिए लड़ा जाता हैं और इंडिया गटबंधन ने प्रोटम स्पीकर के नाम पर अप्रेस आठ बार के सांसत के सुरेश के नाम को चला करके या बीजेपी को कटगरे में खड़ा किया कि बीजेपी एक दलित नेता को प्रोटम स्पीकर भी बनाने के तहीं लिए त्यार रही है आज अधेस प्रसाजी को डिप्री स्पीकर बना रहे जाने के बात चल लई है और डिप्री स्पीकर बने आरा मने इंडिया गद्धर समों ने यह महल बना दिया कि मुझको यह दलित नेता के साथ खड़े नहीं है और जो लोग यह कहा रहे हैं कि जब जीवान राम जी और डाक्टर मेडिकर्स के साथ कांग्रेस ने खिलवाल किया उनके साथ उनकी राजनीतिक आउमाना की उनका का पुरा का पुरा नेरेटिव यह खतम हो जाता है कि इन्हों ने अपनी इतिहास में किसी दलित नेता को मुक्ष्य मंत्री नहीं बनाया और आज जब इनके पास मौका था कि गलित नेता को पूर्टर में इसकी वीवेकर बना सकते थे जो तब से सीनियर मोर्ष थे और आज इनके पास मौका है कि वे दलित नेता को डिप्री स्पीकर बना सकते थे लेकिन नहीं बनने दे रहा है तो वह नेरेट्यू चलाने की बात है इसमें इसे अब लाग सफा है दूसरी ची लंतिम बाद कि विपक्ष की राजनीत के एक गेंद्र में राहुल गांदी ही है को अगर संदाब विपक्षच की राजनीत करना चांथे हैं तो आपके साथ जाने वाला नहीं है या कई राजियों में हुआ है और सभी राजियों में होगा जी बिलकुल बिलकुल रवीन से आपकी बैबी यही चीज की पॉलिटिकली जो मूव है हम जो आपने भी उसको चलाया थे कि बहुत प्रॉपरली कार्ट्स खेले जारहे है वो उसी का इस्सा है जीते या ना जीते उन्हें पद मिले या ना मिले लेकिन यह स्थापद होगा कि यह बालित विरोधी और इसका टैस्ट अभी तीन महने में हो जाएuedगा तीन महिने में जिन सभाद चुनाव होने हैं महराश्टरा और हरियाना इन दोनों स्टेट्स में गजब की परफॉर्मेंस रही है इंडिया गटबंदम की और महराश्टरा के आप यह मानी कि दलित राजनीती का एक बहुत बड़ा गड़ है जहां से बाबा सहाब अंबेड कर महराश्टर जा रहे हैं तो जिस तरीके से वो हर विपक्षिदल के साथ अपना जो समनवय है उसको मजबूत कर रहे हैं और वो जिस तरीके से धूरी बन गए कुछ दिन पहले देखे कैसे खारिज किया जाता था राहूल गांधी के नाम पर कि राहूल गांधी के अलावा और उसी के इर्ददीर राजनेती घूम रही है चाहे महराश्टर की राजनेती अब देखे अर महराश्टर का चुनाव हो तो उसके केंदर में राहूल गांधी ही रहने वाले हैं और चाहे हं हरियाना का चुनाव हरियाना में क्योंकि व... ये कॉंग्रेस पार्टी आम तोरक पर मुख्यमंत्री का चेहरा खुशित नहीं करती है ऐसे में जो केंद्रे नित्रत्व है उसके ऊपर ही पूरी दारोमदार रहता है और आज जो लोकप्रेता बढ़ी है राहूल गांधी की उसका फायदा लोकल यूनिट्स को निश्चित और पर होने वाला है और जो सर ने बात कहीं कि उनके भाशन को कितना ज्यादा देखा गया लेकिंग उनके भाशन को देखा जाना और उसके साथ साथ हम एक और प्वेंट चोटा से एड़ करूं मुझे मालूम है बाकी लोगों को भी बोलना है कि जिस तरीके से प्रधान मं बहुत ज्यादा पिछड़ गए है और राहूल गांधी कई कदम उन से आगे चले गए है इसलिए किसी भी तरह का उनको पर आकरमन जो है वो फिलाल काम कर नहीं रहा है जी सर बिल्कुल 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 राकेश जी मैंने तो वो जो यूके के चुनाव की बा हिंदुस्तान जी उतरना सुझी हो जा है पर आपने देखा ही कि यो लोग सभागे चुनाओं के जनादेश है वो यह बताता है कि अब मिशा उतर रहा है तो यह इधर से तो उतर रहा है लेकि इधर मुसके लिए होगी कि भारती जंता पार्दी के पास जो तीन प्रमुक्त हिंदुस्त है उसको बता दिया कि हिंसा कौन सा है हिंसा वारे वो हैं जो आप दरा रहे हैं कि राहुल गांदी के भाशन के बादेश में कुछ हिंदू संटर को पद्रव कर सकते हैं खुपिया रिपोर्ट है राहुल गांदी की सुरक्षा बढ़ा दी जाए तो यह वो लो पचास दिन तक जिल में रख लिया और आज उन्होंने सपक लेजी मुख्मिन्टी के तौर पर तो तीनों जो कार्ड थे वो इनके फेल हो गए हैं और यही तीनों कार्ड अब आने वाले जो विधान सभा की चुनाव हैं इनके लिए बहुत बड़ा खत्रा बनने वाले हैं राहुल गादी खत्रा नहीं है राहुल गादी तो लोक्सित के लेए अक संजीवनी की तरह वादे जाएंगे लड़के सब्धान के लिये ढक्के खाके सड़कों पर क्यों के अपनी लोक्षबा की सदस्ता गंते अपने तरकारी Angla मंते वह उन्होंने फुल सारी अग्झी परिच्छाय पास करके कुद्णन की तब के आ गए हैं अब बारी मोधी जी की है और मोधी जी शायद इसके लिए अपने आपको तयार न कर पाएं क्योंकि वो तो पुचारक हैं पुचार कर सकते हैं सरकार किलाना उनके बूतेगी बात नहीं है और यह मैं पहले भी कह रहा थ भी नेता न सडब्वा निखरता और सड़क पर रहने के लिए जो भी नेता सड़क पर रहेगा उसका उठान होना है वह आगे पड़ेगा और आगे पड़ेगा और आओ जान्दी जी ने यात्रा शुरू करके दो यात्राइं करी और यात्रा के बाद जो आप लोगो करें तो बहुत बढ़िया कंपेंशन बन रहा है और आने वाले तो 이것 की दूरी नहीं बने सिवार जो लोकसमाय चुनाव था उसमें भी कहिंगही राहुन गानी बाल होन की तरह काम कर रहा हु जहां जहां конфlict हो रहा था सबसके उसको ठीक करने के उसमय समझव होता कराने की राहुल जी ही आ गया है तो यह 5-7 backside के तो वह सारी चीजों को उन्होंने परमानित कर दिया को शरक पर भी रह सकते हैं इस आपस में मेल मिला भी करा सकते हैं और प्रसासक के रूप में एक अच्छा परफॉर्मेंट दे सकते हैं तो भाविस उनका काफी आने वाले दिमें बहुत उज़्यों सुशील सर आपकी अंतिम टिपनी आपसे समाप करूंगा एक सटाय टिपनी छोड़ी से टिपनी सब्सक्राइब करें दिन बनते हैं तो ऐसे बदलते हैं वाइनाट जीत नहीं जा रही है अगर बहन भी आगई आई गई गई तो यह भाई-बहन जब बोलेंगे हाउस में मुझी दखता विपक्ष तो वालवाज मौशे बढ़ी जिस्तिमा आजाएगा मामुला दूसकी आ अब कहे गए गए घटना हुआ है एक बार बना मुझे अपना ही पता है समय नहीं है जब नहीं है अम्मारी जी मिले थे पहली बार कि कैसे मिले थे और क्या रास्ता पता आई आपका पैदू तो आपको मालूम होगा सवागंटे रहे हैं सवागंटे बैटे हैं तो बाते हुई होंगी उस तो अधान प्रदान सुपकानाओं का हुआ होगा तो तो बहुत बड़ी बात है तिसरा इस चारो स्टेट में भविष्ट उज्व अलभी लिए पहराज्ट उत्तरदेशी जर्सीटे आपके हरियाना यह जो भी है उनमें चौशा जो सबसे बड़ा है राहुल गांदी अप्रतिपच के नेता है ना होना है ना खाड़ने वाले हैं ना पत्पू है ना राजू है ना छोटू है आज प्रोटो कॉल में शायद पांश्में नंबर के होंगे मुझे नहीं मालूम सब्सक्राइब को चार कवरें के मकान से निकाल गया था मुझे नहीं समान फिक्वारिया साथ ताला आज जोड़ से रोटाएं थे वह आठ कवरें का मकान मिला है और बड़ी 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 फोर्ट लग गई है एक बटालियन पूरी वो तो जो हवी चले वो चलिया ही है पूर लाँ करने तो यह कुष्पटि साथ करने ना मैं करता कि बड़ाओ जोस्ट है नेचर कर रहा है और रहूल पानी कि दिब्लण कर लएं यह पॉल्टिक्स्त है लुए कटर चलती तो पिर पर आते ही रहते हैं तो हूँ सब स्बुक्त तो और यह जाग आदी रखल गार आपको बहुत छोटे से दिल में बड़ी सी जगह चाहिए वो उन्होंने हांसिल कर लिए और उस जगह तक कोई नहीं पहुं सकता महल कड़ा कर लीजिए वो जो एंटलांटा है क्या है वो शायद मैं बोलने में गलत कर गया हूँ जो आप मुकेश अम्मानी जी का वो भी भी आमाफ कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद है चर्चा के लिए सुखील दुबे साब सुनीर शुकला साब राकेश जी रवीन सर और हमारे सुदान शुजर बहुत शुक्रिया बहुत धन्यवाद तो यह थी हमारी आज की चर्चा जिसमें निकल कर यही आता है कि राहुल वो देश के लिए जो करना चाहते हैं उसकी और वो बढ़ते चला जा रहा है और वो उन कदमों को निरंतर सरहा जा रहा है इस चर्चा में इतना ही हम पिर किसी नई विश्य है किसी नई चर्चा के साथ आपके समख़ पस्त होंगे हमारा अनुरोद कि आपको यह चर्चा हम झाल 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